नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल वेदिक दृष्टी पर दोस्तों अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ नया सीखने की चाह रखते हैं तो इस चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें जैशनिदेव महराज जी की दोस्तों अगर आप अपने जीवन में गरीबी दरिदरता भागय का साथ ना मिलना या परियाप्त धन ना आने की वजह से परिशान चल रहे हैं अगर आपको शक है कि आपके पीछे कोई बुरी आत्मा लगी हुई है किसी ने आपके उपर काला ज साल पहले से इस्तिमाल होते आए हैं जो टोटके आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो है नीम्बू के नीम्बू का इस्तिमाल करके उससे आप अपनी हर समस्या का समाधान पा सकते हैं अगर आप जोतिश शास्त्र या वास्तु शास्त्र की किताबों का अध्यायन करते हैं तो नीम्बू के उपर पूरे ग्यारह अध्याय आपको मिल जाएंगे नौकरी पाने के लिए नीम्बू का इस्तमाल कैसे आप कर सकते हैं अपने व्यापार को दोडाने के लिए आप लोगों को नीम्बू का इस्तमाल कैसे करना चाहिए अगर आपका शत्रू आपका विनाश करना चाहता है तो नीम्बू के टोटके से कैसे आप उल्टा अपने शत्रू का विनाश कर सकते हैं आपके घर में नकारात्मक शक्तियां बसी है बुरी शक्तियां का वास है तो इन सब को भगाने के लिए नीम्बू कैसे राम्बान की तरह कां करता है ये सभी जानकारी आपको वास्तु शास्त्र और ज्योतिश शास्त्र की किताबों में मिल जाएगी तो अगर आपका भाग्य सोचुका है आपके घर पर ऐसी शक्तियां आ गई है जिनके कारण आपके घर में लड़ाई होती रहती है पती पतनी में बनती नहीं है, तो दोस्तों आज जो टोटके हम आपको बताने जा रही हैं, वो आपकी सारी समस्याओं का समाधान कर देंगे, दोस्तों ने नीमबू का इस्तिमाल ना सिर्फ स्वाद को बढ़ाने के लिए होता है, बलकि स्वास्थे की दृष्टी से भी, नी नीमबू उसमें रामबान की तरह काम करता है, नीमबू के अंदर इतनी ताकत होती है, कि वो एक से एक बड़ी समस्या को चुटकियों में खत्म कर सकता है, आपकी कई परिशानियों को कई बाधाओं को एकदम हमेशा के लिए आपके पास से हटा सकता है, तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपका जीवन सुखमय तरीके से गुजरे आपके जीवन में कष्ट कम हो आपके उपर माता लक्ष्मी का, आशिरवाद हो भगवान भोलेनाथ आपको आशिरवाद दें, तो इस वीडियो को बिना भगाएं अंत तक देख ले, योंकि इस वीडियो में आज आ पूरा देख ले क्योंकि कई लोग ऐसे होते हैं, जो की वीडियो भगा-भगा के देखते हैं, यकीन मानिये अगर आपने एक पॉंड भी मिस कर दिया, तो आप अपना ही नुकसान कर लेंगे, हम यह वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए इसलिए लेकर आते हैं, क्योंकि हमारा एक ही मकसद है, जनहित जनकल्यान अगर हमारी कोशिश से किसी एक इनसान का भी भला हो जाता है, तो हम अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझेंगे, तो पहले आप कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव लिख दें, क्योंकि अगर भगवान भोलेनाथ ने किसी को आशिरवात दे दिया, तो काल भी उसका कुछ बिगाड नहीं सकता है, तो आखिर नीमबू के कौन से वो दस उपाय है, ध्यान से सुनले पहला उपाय है, बुरी नजर से बचने के लिए आप लोगोंने अकसर देखा होगा, जब तक रास्ते से गुजरता है, गाडिया पूटी दुकाने होती है, बड़ी दुकाने होती है, उन सब में नीमबू और मिर्च तंगे हुए होते हैं, इसका, मुख्यकारण क्या है, आज हम आपको बता देते हैं, देखिए कहा जाता है, कि कुछ पे, पौधों में उनके फलफूलों में अनेक सारे प्राकृतिक अगर आपका व्यापार अच्छा चल रहा है, और कोई आपकी दुकान पर नजर लगा देता है, आपके कारोबार पर नजर लगा देता है, तो उसका बुरा असर आपके कामकाज पर पड़ता है, कहा जाता है, कि बुरी नजर से हरा पेड़ भी सूख जाता है, इसी तरह से जो चलता दोडता व्यापार होता है, वो तक बंध हो जाता है, अगर किसी व्यक्ति ने आपके उपर नजर लगा दी, तो इसलिए लोग अपनी दुकान में नींबू और मिर्च लगा कर रखते हैं, इसका मुख्य कारण हिंदू पुराण में बताया गया है, कि नींबू का खटा और मिर्च का तीखा गुन बुरी नजर वाले व्यक्ति के एकागरता को भंग कर देता है, जिसे वो अधिक समय तक खुद को प्रभावशाली नहीं रख पाता है, ये हिंदू पुराण में साफ साफ लिखा हुआ है, जिसका मतलब यह है कि अगर आपका व्यापार च अगर आपने पहले से ही नींबू टांग रखा है, तो ये सारा प्रभाव उल्टा उसके उपर पड़ जाएगा और वो बरबाद हो जाएगा, इसलिए अगर आप कोई भी व्यापार करते हैं, नींबू और मिर्ची को जरूर टांग कर रखें, दूसरा जो प्रयोग है, व दूस्तों हम वास्तुग्यान का अगर आप अध्ययन करते हैं, तो उसमें एक पूरा चैप्टर नींबू के उपर लिखा हुआ है, पूरा एक अध्याय इसके उपर है, अध्याय नमबर 21 में नींबू के बारे में, साफ साफ लिखा हुआ है कि जीस धर परिसर में अगर किसी व्यक्ति के घर में नकारात्मक शक्तियां का वास हो चुका है, तो यकीन मानिये उसके घर की कभी बरकत नहीं हो सकती है, उस घर के लोग आपस में लड़ाई करते रहेंगे, धन आने के सारे मार्क बंध हो जाएंगे, घर के खर्चे बढ़ जाएंगे, कर्स के माय जाल में वो फंस्ता चला जाएगा, लेकिन अगर आपके घर पे नीन्बू का पेड है, तो आपके घर में सिर्फ सकारात्मक शक्तियां आएंगी आपके घर का बातावर, बहुत अच्छा बना रहेगा घर के लोगोंने हमेशा बनती रहेंगी सरल भाशा में समझाएं, तो आपने भी देखा होगा कई ऐसे घर होते हैं, जहां परिवार के लोगों में आपस में लडाईयां होती रहती है, घर में बरकत नहीं होती है, और जीस घर की बरकत नहीं होती है, वो. घर कभी भी आगे नहीं बढ़ पाता है, इसके लिए सबसे बड़ा उपाय जो माना गया है, वास्तु दोश को मिटाने के लिए वो है, नीम्बू के पेड का मतलब अगर आपके घर में नीम्बू का पेड है, चाहे गमले में लगा ले, चाहे अपनी जमीन में लगा ले, आपके घर में कभी नकारात्मक शक्तियां का वास नहीं होगा, और अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके घर परिवार पर किसी ने काला जादू करवा दिया है, तंत्र मंत्र करवा दिये हैं, आप बहुत परेशान हो चुके हैं, घर की लड़ाई करकट को देख, देखकर तब आपको हम बताने जा रहे हैं, वो सुनिएगा पहले तो आप लोग हो सके हैं, तो नीम्बू का पेड लगा, दीजिये लेकिन वो रातों रात तो नहीं उगता, तो इसका दूसरा उपाय ये बताया गया है, हिंदू पुरान के अंदर की आपको अपने घर के चारों को तालाब में आप बहा दीजिये, आपके घर में जो भी गलत प्रभाव था, बुरी नजर थी, मंतर तंतर जादू टोना किसी ने करवा दिया था, बुरी आत्मा थी नकारात्मक शक्तियों का बास था, वो सब कुछ खत्म हो जाएगा उन्हीं नीम्बू, के साथ वो चला ज वो नीम्बू अपने आप में इतनी ताकत रखते हैं, कि वो अपने आप में उन नकारात्मक शक्तियों को सोख लेते हैं, और अपने साथ बहा कर ले जाते हैं, इसलिए कोशिश कीजिये कि तालाब या बहती नदी में ही इन्हें बहाय तीसरा प्रयोग है, सफलता पाने के अगर आप नौकरी की तयारी कर रही हैं, नौकरी नहीं मिल रही या नौकरी कर रही हैं, आपको प्रमोशन नहीं मिल रहा, आप कर्स के माया जाल में फंसे हुए हैं, तो अब आपको एक चीज हम बहुत आराम से समझाने जा, रहे हैं बहुत ध्यान से सुनिएगा, और तो आप ठक चुके हैं, आप नौकरी मिलने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, आप इंटरव्यू में पूरी तयारी के साथ जाते हैं, लेकिन आपका सेलेक्शन नहीं होता है, तो इसके लिए वास्तु विध्यान में उपाय साफ साफ हनुमान जी के मंदिर में जब आप प्रवेश करें, तो नीमबू में चार लोगों को गाड ले और वहाँ पर बैठ जाए, पाल्थी मार कर आराम से बैठ जाएं, और हनुमान चालिसा का पाठ करें, पाठ करते हुए जीन्स नीमबू में चार लॉन गाड़ी है, उसको अच्छा हो जाएगा नवगरह आपका साथ नहीं दे रही हैं, तो आपका साथ देना शुरू कर देंगे, दुर्भाग्य जो आपके पीछे पड़ा था, वो सौभाग्य में बदल जाएगा, लेकिन हनुमान चालिसा मन में पढ़िएगा बोलकर मत पढ़िएगा, अगर आ आप तरस रहे थे, दोस्तों ये सारी बाते हम आपको इसलिए बता रहे हैं, ताकि आप अपना और अपने पूरे परिवार का भला कर सके, तो आगे बढ़ने से, पहले आप से रिक्वेस्ट करते हैं, कि विडियो को लाइक जरूर करिएगा, दोस्तों को शेयर कर दीजिए आपको नजर लग जाती है, तो आपको क्या करना चाहिए, तो इसमें नीम्बू को बहुत उप्योगी माना गया है, अगर आपके घर में कोई छोटा बच्चा है, आप हैं, या आपके घर में बड़े बुजुर्ग हैं, और ऐसा लगता है, उनमें से किसी को किसी ने नजर लगा दी, जिसके कारण उसकी तबियत खरा, रहती है, तो एक नीम्बू लीजिए, पीडित के सिर के उपर से साथ बार घुमाएं, सिर्फ एक ही निम्बू लेना है, फिर ऐसे चाकू को ले लीजिए, जिसका कभी इस्तमाल ना हुआ हो, उस चाकू से नीम्बू को दो भा से उतर जाएगी पाँच बार वास्तु शास्त्र के अध्ययन नंबर 31 में साफ साफ लिखा हुआ है, व्यापार में लाभ दिलाता है, नीम्बू इस अध्याय को अगर आप पढ़ते हैं, तो आप, जान पाएंगे कि नीम्बू का अगर आप सही तरीके से प्रयोग करते है तो आपको अपने। प्रयोग कर लेते हैं, नीम्बू के साथ तो यकीन मानिये वो जो नजर लगी हुई जो नकाराक्मक शक्ती आपके पीछे पढ़ गई थी, वो आप से दूर हो जाएगी, इतना प्रयोग करने के बाद आपकी दुकान से नजर हट जाती है आपका। व्यापार घोडे की तरह दौरने लग जाता है, यह वास्तु विज्ञान में भी लिखा हुआ है वास्तु। भाग्य का साथ ना मिलने से आप बहुत मिहंत करते हैं, लेकिन आपको उचित परिणाम ठीक से नहीं मिल पा रहा है, तो यकीन मानिये किसी ना किसी ने आपके उपर टोटका करवा रखा है, आप नौकरी की तयारी कर करके ठक चुके हैं, फिर भी आपको नौकरी नहीं मिल रही है, और इस तरह की बाते रोजाना हो रही है, आप बहुत परिशान हो गए हैं, शादी नहीं हो पा रही है, व्यापार नहीं चल रहा है, ऐसी सब रही हैं, तो ध्यान से सुनियेगा, तो अगर आपको नौकरी नहीं मिल रही है, या व्यापार में वृध्धी नहीं हो पा रही है, आपका घर बन नहीं पा रहा है, आप लोगों को कुछ नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव दिख रहा है, आपके अंदर नकारात्मक शक्तियां का वास होता चला जा रहा है, तो सिर्फ आपको एक नीम्बू लेना है, उसको गंगाजल से अच्छे तरीके से धो इस नीम्बू को धोने के बाद आपको 108 बार इस मंतर का जाब करना है, मंतर है ओम श्री हनुमते नमह अगर इस मंतर का आप 108 बार जाब कर लेते हैं और उस नीम्बू में आप 4 लौंग देते हैं, तो आप नौकरी की तयारी करने के लिए जा रही हैं, इंटर्व्यू के अपने पर्स में रख लीजिए, अपनी जेब में रख लीजिए, आपको यह पेपर देने जा रही हैं, तब तो यह सब अंदर ले जाने नहीं देते हैं, तो अपने बैग में रख कर ले जाएगा, यकीन मानिये जो दुरभाग्य आपके पीछे पड़ा हुआ था, वो भाग्य के रूप में बदल जाएगा अगर आप नौकरी के इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं तो आपका वहाँ पर सेलेक्शन होना तय है, ये हिंदू पुराणों में साफ साफ लिखा। बार जाप करना होगा क्योंकि हनुमान जी महाराज को एक सौव आठ अंक बहुत ज्यादा पसंद है, एक सौव आठ कोई भी क्रियाएं आप हनुमान जी के लिए करते हैं, वो सफल होती है और यह क्रिया अगर आप नौकरी के सेलेक्शन के वक्त करते हैं, इंटरव्यू के व जो दवाई करा करा के ठक गया है, अस्पताल जाकर पक गया है, और उसका रोग ठीक नहीं हो रहा है, वो परिशान हो चुका है, कि अब मैं क्या करू तो जो हम आपको आप बता रहे हैं, उसे आप शनिवार के दिन कर सकते हैं, आपको शनिवार के दिन ये करना है कि उस पीड व्यक्ति के उपर से नीम्बू को साथ बार उतरना है, सर से लेकर पाव तक एक नीम्बू को साथ बार उतरना है, फिर एक चक्कू लेना है, उस चाकू को 21 बार उतारना है, ध्यान रखिये ये सारी प्रक्रिया जो आप करेंगे शाम के वक्त होनी चाहिए शनिवार के दिन, अगर आप शनिवार के दिन ये करते हैं तो एक सौ परसेंट ये काम करेगा ही करेगा आपने साथ बार नीम्बू को उतारा 25 बार चाकू को उतारा ऊपर से नीचे जब आपको उससे नीम्बू के चार टुकडे करने हैं और किसी चौराहे पर जाना है जहाँ पर 4 रास्ते हो ताहिने बाएं आगे पीछे अब वहां पर अलग-अलग दिशाओं में उन। नीम्बू के चार टुकडों को फेंक देना है और रात के वक्त ही करना है मतलब साथ बजे यहाद। हो जाएगा रोगी अगर ऐसा व्यक्ति है जिसके उपर बुरी आत्मा ने अपना वास कर रखा है तो वो आत्मा जरूर उसका पीछा छोड़ देगी दोस्तों ये सारी बातें आपको कही जाने को नहीं मिलेंगी लेकिन हम सिर्फ इसलिए आपको बता रहे हैं कि आपका भला ह पूसके एक नीम्बू के बारे में आप लोग सोच लीजिये कितना ताकतवर होता है नीम्बू इसी कारण पुराने समय के जो साधू संत महात्मा होते थे वो नीम्बू को जरूर अपने पास रखते थे कि कब कहा नीम्बू की जरूरत पढ़ जाए और नीम्बू से उस मं संत्र तंत्र को हटा लिया जाए अब आठवा उपाय आपको बताने वाले हैं संतान प्राप्ती है तो दोस्तों यह बहुत कम लोगों के लिए होता है लेकिन फिर भी जानले मान लीजिये आपको संतान नहीं हो रही है कोई ऐसी महिला है जो बांज है जो इस वीडियो को द संतान लोगों के लिए अगर आप इस दिन नीमबू के पौधे की जड़ तोड कर लाती है और देशी गाय के दूध में मिला कर पी लेती है तो निश्चित ही आपको संतान की प्राप्ती होगी बहुत विद्वान गुनवान संतान की प्राप्ती होगी अगर आप अनेक उनकी सलाह लेकर ही करें, क्योंकि हर व्यक्ति के शरीर की प्रकृती अलग किस्म की होती है, तासीर अलग-अलग होती है, ना हुआ है, अकस्मात धन की प्राप्ती अचानक रुपए की प्राप्ती का उपाय मतलब कह लीजिये, आपको कहीं से एकदम से रुपए मिल जाएं, आप काला बाजारी करते हैं, आप सट्टा बाजारी करते हैं, आप जंगल में गाय चराने जाते हैं, खेतों में काम करते हैं, जो भी हो अगर आप यह प्रक्रिया कर लेते हैं, जो हम आपको बताने जा रही हैं, तो यकीन मानिये आपको कहीं ना, कहीं से रुपए जरूर म उसको अपने उपर से हर शनिवार को मतलब ये प्रक्रिया आपको 41 शनिवार तक करनी है। किसी भी पीपल के पेड़ के नीचे नीमबू गाना है अगर आप सिर्फ इतना कर देते हैं और आपकी किस्मत हलका साभी साथ देती हैं भाग्य आपका साथ देता है तो यकीन मानिए आपको एकदम से कहीं ना कहीं से रुप्या मिल जाएगा आपका 60 बाजारी में रुप्या दुगना हो जाएगा जो लोग नौकरी कर रहे हैं उसी में से कहीं से आपको कमिशन मिल जाएगा कुछ ऐसा हो जाएगा या फिर आप लोगों की प्रॉपर्टी इतने बड़े दामों में बिक जाएगी जिसका आपको अंदाजा ही नहीं था तो ये अगर आप कर लेते हैं धन्वान बनने से कोई नहीं रोक सकता तो आज के लिए बस इतना ही अब मिलते हैं नए विडियो में धन्यवाद जैशनिदेव जी महराज